Hello everyone, this is Shikha Srivastov from Mathematics Fund. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज हम लोग क्लास 8, Chapter 7 that is Comparing Quantities में Exercise 7.1 solve करेंगे. और ये सब मैं Updated NCIT syllabus 2023 के according आप लोगो को पढ़ा रही हूँ. क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं किसके पिछले वीडियो में मैंने Chapter 6 तक fully cover किया हुआ है. सारे ट्राइदी, सारे exercises and introduction part. अगर आप लोग मेरी वो वीडियो देखना चाहते हैं, तो प्लीज मेरे चैनल Mathematics Farm पे जाके Playlist section विजिट करिए. Playlist में आपको Chapter wise वीडियो मिल जाएगी. Okay? So, first question is, find the ratio of the following. आपको ratio find out करना है. क्या find out करना है? Ratio. Ratio क्या होता है? हम लोग introduction part में cover कर चुके हैं. Ratio means comparing quantities of same kind. Ratio means comparing two quantities of same kind. Same kind का मतलब एक जैसी. जैसे अगर speed है, तो उसका comparison speed से होगा. ठीक है? अगर height है, तो उसका comparison height से होगा. अगर weight है, तो उसका comparison weight से ही होगा. ठीक है? तो same kind की quantities को इसमें compare करते हैं. Ratio means comparing two quantities of same kind. Okay? तो चलिए ratio find out करते हैं. Number 1. Speed of a cycle 15 km पर आर. देखिए. km पर आर. ये speed की unit है. To the speed of a scooter. 30 km पर आर. दोनों से kind की quantities है. दोनों speed है. ठीक है? तो ratio find out हो जाएगा. चलिए find out करते हैं. 15 km पर आर. रेशियो 30 km पर आर. is equals to. देखिए. km पर आर से km पर आर cancel out हो जाएगा. रेशियो की कोई unit नहीं होती है. ठीक है? क्योंकि ये ओपर नीचे से cancel out हो जाती है. तो यहां क्या बचा 15 और 30. सिंप्लिफाइ कर लिजिए. 5, 3 जा 15 और 5, 6 जा 30. उसके बाद अभी और सिंप्लिफाइ होगा. 3, 1 जा 3, 3, 2 जा 6. क्या है है? 1 upon 2. और 1 upon 2 means 1 ratio 2. आपको ratio find out करना कहा. हम लोगों ने ratio निकाल लिया. This is answer. Now, B part 5 meter to 10 kilometer. 5 meter to 10 kilometer. देखिए. यहां meter है, यहां kilometer है. दोनो है distance की unit. है ना? दोनो distance की unit है. Meter और kilometer. But unit same नहीं है. यहां पे meter है, यहां पे kilometer है. तो सबसे पहले हम unit को same बनाएंगे. तो देखिए. 1 kilometer is equals to 1,000 meter. होता है की नहीं? तो 10 kilometer में कितने meter होंगे? 10 kilometer is equals to 10,000 meter होगा की नहीं? होगा. अब देखिए. यहां पे 5 meter है, यहां पे 10,000 meter है. दोनों की unit same हो गई है. अब मैं ratio निकाल सकती है. तो लिखिए. यहां पे 5 meter upon 10,000 meter. meter से meter cancel out हो जाएगा. इसको simplify कर दीजिए. 5 से दोनों divide होंगे. 5 गोंजा 5. 5, 2 गा 10. And 3, 0. ओके? क्या आया? 1 upon 2000. 2,000. 1 upon 2000 means? 1 ratio. 2,000. या फिर 1 is 2. 2,000. इसको हम लोग is 2 बोलते हैं यह जो symbol. यह जो बना है. इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Is 2. इसको कैसे रीट करेंगे? 1 is 2, 2,000. 1 is 2, 2,000. This C part 50 पैसे to रुपीज 5. यहां पे पैसे हैं और यहां पे रुपीज हैं. पैसे और रुपीज. यूनिट से नहीं है. सबसे पहले यूनिट को हम सेम बनाएंगे. So, 1 रुपीज is equals to एक रुपे में कितने पैसे? तो 100 पैसे. 100 पैसे. So, 5 रुपीज is equals to कितने पैसे? 5 से multiply हो जाएगा. That is 500 पैसे. अब यहां पे भी पैसे में given है 50 पैसे. और रुपीज 5 को मैंने पैसे में convert कर दिया. That is 500 पैसे. आब इनका हम ratio निकाल सकते हैं. तो चलिए निकालते हैं. 50 पैसे. 50 पैसे. रेशियो 500 पैसे. Is equals to पैसे से पैसे. Cancel out. 0 से 0. Cancel out. 5 बंजा 5. 5 तेंजा 50. क्या आगिया? 1 upon 10. Is equals to 1 ratio 10. This is your answer. यहां पे यह वाला एंसर है. यहां पे यह वाला एंसर. और यहां पे. रेशियो की कोई यूनिट नहीं होती है. देखिये. क्या मैंने यहां पे पैसे लिखे या फिर कुछ लिखा? नहीं लिखा ना. क्यों नहीं लिखा? क्योंकि यहां पे जो भी यूनिट होगी वो उपर नहीं चैंसल आउट हो जाएगी. हम रेशियो फाइंड आउट कर रहा है. यहां पे भी कैंसल आउट हो गई. यहां पे भी यूनिट कैंसल आउट हो गई. और यहां पे भी यूनिट कैंसल आउट हो गई. तो रेशियो की पोई यूनिट नहीं होती है. ठीक है? So this is your answer Now second question is Convert the following ratios to percentages देखिए आपको यहाँ पे ratio given है आपको इसको percentage में convert करना है यह देखिए 3 ratio 4 and 2 ratio 3 यह आपको ratio given है आपको इसको percentage में convert करना है तो percentage में हम लोग कैसे convert करते हैं यह सब मैंने introduction part में cover किया हुआ है अगर आप लोग मेरी introduction वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं यहाँ पे description में जब आप यह वीडियो देख रहे होगे इसके description में मैं एक link डाल दूंगी जो कि playlist की link है आप उस link को touch करना आपको इस chapter की पूरी playlist खोल जाएगी वहाँ से आप कोई सी भी वीडियो इस chapter की देख सकते हो ओके तो अभी मैं बता देती हो कि percentage क्या है तो percentage is a numerator value of a fraction with denominator as 100 देखिए जैसे मैं यहाँ पे एक fraction लिख रहे हूँ fraction में numerator और denominator होता है यहाँ पे मैंने लिखा 7 और यहाँ पे लिखा 100 7 by 100 रिखा तो percentage जो होती है वो numerator value होती है जब उसका denominator 100 हो ठीक है तो percentage numerator value होती है जब उसका denominator 100 हो तो इसको हम क्या लिखेंगे 7% समझ में आया उसी तरीके से इसको हम लोग swap करेंगे इधे के 3 ratio 4 3 ratio 4 means 3 by 4 अब हमें percentage में convert करना है तो हम क्या करेंगे denominator को 100 बनाएंगे अब denominator 100 कैसे बन सकता है तो देखें 2 तरीके से बन सकता है या तो आप इसको उपर नीचे 100 100 से multiply कर दीजिए 100 100 से उपर भी और 100 से नीचे भी अब इसको simplify करें देखें 4 से 100 cancel out हो जाए 4 1 जा 4, 4 2 जा 8 4 5 जा 20 हो गया 75 by 100 बना की नीचे बना तो इसको मैं क्या लिख सकती हूँ 75% दूसरे तरीका क्या है ये तो हो गया 1st 2nd है 3 by 4 3 by 4 को आपको percentage में convert करना है तो देखें denominator 100 बनाना पड़ेगा कैसे बना पाएंगे 4 में ऐसा कौन से number multiply कर दूं की 100 बन जाए तो आप लोग को पता होगा की 4 को अगर मैं 25 से multiply कर दूं तो ये 100 बन जाएगा अब नीचे 25 से multiply किया तो उपर भी 25 से multiply करना पड़ेगा अब देखें नीचे तो बन गया 100 और उपर 25 3 जा 75 तो इसको मैं क्या लिख सकती हूँ 75% यूँकि जो percentage value जो percentage होती है वो numerator value होती है जब उसका denominator 100 होता है तो इस इस 75% सेकंड सॉल्व करते है ये हो गया A part B part 2 upon 3 2 ratio 3 का मतलब 2 upon 3 आप denominator 100 बनाना है 3 में ऐसा कौन सा number multiply करूं कि 100 आजाएगा तो नहीं आएगा तो हम क्या करेंगे उपर नीचे दोनों से दोनों में 100 से multiply करेंगे 100 से multiply कर दिया अब हमें इतने को simplify करना है इस 100 को नहीं छूना है क्योंकि हमें denominator में 100 चाहिए तो हम इसको ऐसे ही रहने देंगे बाकी के जो numbers हैं इनको हम simplify करेंगे तो कैसे 100 तूजा 200 by 3 add into 100 समझ में आ रहा है अब 200 by 3 को simplify कर दिजे means divide कर दिजे चलिए यहां पर करते है 200 को 3 से divide 3 6 जा 18 2 आया फिर से यहां 0 आया 3 6 जा 18 remainder क्या आया 2 remainder क्या आया 2 यह देखे 200 by 3 200 by 3 यह fraction में है improper fraction है improper fraction आप लोग पढ़े होगे improper fraction में numerator value, denominator value से बड़ी होती है means numerator is greater than denominator तो improper fraction को हम लोगों ने mixed fraction में convert करना सीखा है ठीक है तो यह कैसे हो जाएगा convert इसको मैं लिख सकती हूँ 66 2 by 3 66 2 by 3 इस 200 by 3 को मैं 200 by 3 को लिख सकती हूँ 66 and 2 by 3 चलिए यहां पर लिख लेती हूँ 66 and 2 by 3 divide by 100 समझ में आया अब numerator value मिल गई और denominator value 100 है तो percentage कितना होगा 66 and 2 by 3 percent this is the answer A वाले का यह answer है B वाले का यह answer है ओके now third question is 72 percent of 25 students are interested in mathematics how many are not interested in mathematics देखिए question क्या कहे रहा है 72 percent of 25 students 25 students का 72 percent are interested in mathematics इतने बच्चे इंट्रस्टेड है mathematics में कितने 25 students का 72 percent निकाल लेना है जितना भी है वो interested है mathematics में then how many are not interested in mathematics कितने बच्चे mathematics में interested नहीं है यह आप लोग को find करना है तो मैं इसके दो method बताऊंगी इधार है first method कैसे करेंगे सबसे पहले आप लिखिए students interested in mathematics students interested in mathematics कितने students interested है mathematics में तो 72 percent of 25 यह यह है चलिए निकाल लेते हैं 72 percent percent का means divide by 100 into 25 यह होगा percent का means होता है divide by 100 इंटू 25 इसको solve कर दीजिए तो 100 किस से कटेगा 25 बन जा 25 25 फोर जा 100 then 4 और 72 simplify होगा 4 बन जा 4 4 बन जा 4 carry आया 3 बन गया 32 4 एड जा 32 कितना आ गया 18 students 18 students 18 students ऐसे हैं जो mathematics में interested है आपको पूछ रहा है कि कितने नहीं है how many are not interested in mathematics तो आपको पता है कि total student 25 है यहां लिख लिएजिए total students is equal to 25 है question में गीवें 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 एड जा So, students not interested in mathematics is equals to 25 में से 18 को subtract कर दीजी. क्योंकि 25 टोटल स्टूडेंट है, क्लास में 25 स्टूडेंट्स है, जिनमें से 18 को mathematics पसंद है, तो कितने को mathematics नहीं पसंद है, तो 25 माइनस 80 is equals to, 15 में से 8 गया, 7. 7 स्टूडेंट्स ऐसे हैं, जिनको mathematics नहीं पसंद है, तो हमें परसंटेज में गिवन था कि 72 परसंट ऑफ 25 स्टूडेंट्स है तो हमें परसंटेज में ही अंसर भी निकालना है, अभी हमने नमबर में निकाला है, अब हम इसको परसंटेज में करवर्ट करेंगे. So, student not interested in mathematics, कितने परसंटेज स्टूडेंट्स होंगे तो देखिए, इसको परसंटेज में कैसे चेंज करूंगी, तो 7 स्टूडेंट्स ऐसे हैं, जिनको mathematics नहीं पसंद है, और डिवाइड वाइड टोटल स्टूडेंट, टोटल है 25 है ना, और हम लोग परसंटेज में कैसे करते हैं, तो इंटू 100 कर देते हैं, नीचे भी 100 से multiply कर देजी, अगर आपको ऐसे ठीक लगे तो, तो अब क्या है, परसंटेज होती है numerator value, जब उसका denominator 100 होता है, परसंटेज होती है numerator value, जब उसका denominator 100 होता है, तो हमें इतने को simplify करना है, divide by 100 को ऐसे ही रहने देना है, अब चल का multiply कर दीजे, 7, 4, 28 and divide by 100, तो यह आ गया 28%, तो 28% स्टूडेंस ऐसे हैं, जिनको mathematics नहीं पसंद है, अगर आपको नंबर में पूछे, तो 7 स्टूडेंस ऐसे हैं, जिनको mathematics नहीं पसंद है, अगर आपको percentage में पूछे, तो 28% ऐसे students हैं, जिनको mathematics नहीं पसंद है, अब हैं, second method, मैं माल लेती हूँ कि total percentage, total percentage is equals to 100%, total percent is equals to 100%, और total students कितने हैं, यह भी आप लिख लीजिए, total students is equals to 25, 25 students हैं, class में, 72% students को mathematics पसंद है, are interested in mathematics, तो यहाँ पर लिखिये, students interested in mathematics, इसको मैं M लिख रही हूँ, students interested in mathematics, M लिख रही हूँ, कितने percent, 72%, so students not interested in mathematics, उसको मैं M लिख रही हूँ, not interested in mathematics, यह कितने हो जाएंगे, तो total है 100%, और जो interested है, वो है 72%, तो not interested कितने होंगे, तो 100 में से 72 को subtract कर दीजिए, कितना आ गया, 28%, 28% ऐसे students होंगे, जिनको mathematics पसंद नहीं है, ठीक है, same answer आ रहा है, percentage में आ रहा है, अगर आपको number में पूछे, कि ऐसे कितने number of students है, जिनको mathematics नहीं पसंद है, तो आप क्या करोगे, देखे, 28% of 25 निकाल दीजिए, तो यहाँ निकाल दीजिए, students not interested in mathematics, is equals to, कितना हो जाएगा, 28% of 25, टीक है, 25 का 28%, लोगों को ही तो mathematics नहीं पसंद है, तो इसका 28% of 25 निकाल दीजिए, answer आ जाएगा, 28% का मतलब होता है, divide by 100, off का मतलब multiply and 25, तो 25 बंजा 25, 25 फोर जा 100, and 4 बंजा 4, 4, 7 जा 28, answer क्या आ गया, 7, So, 7 students ऐसे हैं, जिनको mathematics नहीं पसंद है, तो मैंने या पर दो method आपको बता है, जो आपको suitable लगे, आप उससे कर सकते हैं, कि this is your answer, Now, fourth question is, a football team won 10 matches, out of total number of matches they played, if their win percentage was 40, then how many matches did they played all, question का क्या मतलब है, a football team won 10 matches, out of total number of matches they played, ठीक है, एक कोई football team है, उसने जितने भी total number of matches खेले, हमें नहीं पता कि उसने total number of matches कितने खेले, बट उसने जितने भी total number of matches खेले, उसमें से 10 match में उससे सफलता मिली, means, 10 match उसने जीता है, 10 matches, ठीक है, if their win percentage was 40, अगर इसका win percentage 40 है, then how many matches did they play in all, तब आपको बताना है कि उसने total कितने matches खेले, तो हम इसको let कर लेंगे, let total number of matches bx, हमने माल लिया कि वो जो football team है, उसने total number of matches x खेले, और हमें क्या पता है, matches win, कितना match उसने win किया, तो 10 match उसने win किया, और हमें क्या पता है, win percentage, win percentage is equals to 40, हमें win percentage पता है, percentage क्या होता है, आप लोग percent कैसे निकालते हो, जैसे आपको, आपका class test हुआ, class test जो हुआ, वो total 10 marks का था, कितना total 10 marks का था, यह है total marks, और आपको मिले 8 marks, कितने, 8 marks you got, you got 8 marks, तो अगर मैं पूछू कि आपने कितना percent gain किया, आप कैसे निकालोगे, तो number you got, divide by total marks, ऐसे ही तो करते है, number you got, divide by total marks, into 100, ऐसे ही percentage निकलता है, तो चलिए इसको solve कर लिजिए, 1 0 से 1 0 cancel out, 8 तेंजा, 80% आया की नहीं आया, आया की नहीं आया, तो वही है, यहाँ पे आपको percentage given है, win percentage, तो देखिए, win percentage equals to हो जाएगा, is equals to, matches win, जितने matches उसने जीते, divide by total number of matches, total number of matches, into 100, ऐसे ही निकलता है, percentage, तो चलिए, win percentage हमारा है, 40, यह is equals to हो जाएगा, matches win, कितने matches win हुए, 10, और total number of matches कितने थे, x into 100, इसको solve कर लीजे, x की value निकलाएगी, वही आपका answer होगा, तो देखिए, x को इधर देजते हैं, इधर नीचे divide में है, इधर आएगा, तो उपर multiply में होगा, यहाँ हो जाएगा, x is equals to, यह 40 इधर है, इधर जाएगा, नीचे हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, 10 into 100 upon 40, 1 0 से 1 0 cancel out, 2 से simplify होगा, 2 2 जा 4, 2 5 जा 10, फिर से 2 1 जा 2, 2 5 जा 10, x की value कितनी आई, 25, और x है क्या, तो x है total number of matches, देखिए, तो यहाँ पर लिख दीजेए आप, total number of matches, they played, they played is equals to 25, यही आपसे पूशा था कि उन्होंने, total कितने matches खेलें, तो उन्होंने total 25 matches खेलें हैं, this is the answer, now 5th question is, if Chameli had rupees 600 left, after spending 75% of her money, how much money did she have in the beginning, question का मतलब समझे, if Chameli had rupees 600 left, after spending 75% of her money, Chameli के पास, starting में कितने पैसे थे यह नहीं पता है, ठीक है, starting में उसके पास कुछ ज्यादा पैसे रहे होंगे, उसमें से उसने 75% खर्च कर दिया, ठीक है, उसके पास जितने भी पैसे थे starting में, ठीक है, उसमें से उसने 75% खर्च कर दिया, तो अब उसके पास बचे हैं कितने 600 rupees, starting में तो इससे ज्यादा ही पैसे रहे होंगे, क्योंकि उसने 75% खर्च किया, अब उसके पास 600 अभी बच्चे हुए हैं, तो उसके पास starting में कितने पैसे थे, यह आप लोगों को find करना है, तो हम माल लेते हैं, let chamelee had rupees x in the beginning, मैंने माल लिया कि starting में उसके पास x rupees थे, ठीक है, चमेली के पास कितना पैसा बचा हुआ है, 75% खर्च करने के बाद, तो आप उसके पास 600 रुपए बचा है, तो यहाँ पे लिखिए, chamelee had left money is equals to rupees 600, ठीक है, और 75% उसने खर्च कर दिया, means कितना percent उसने बचाया, यहाँ पे लिखिए, चमेली had left money in percentage, percentage में उसने कितना बचाया होगा, उसने 75% खर्च कर दिया, तो उसके पास अभी कितना percent पैसा बचाया, total 100% होता है, तो 100% में से 75% subtract कर दिजिए, कितना आ जाएगा, 25% आ गया, means 25%, किसका 25%, total money का 25% अभी उसके पास बचा है, और वही बचा पैसा किसके बराबर है, 600 के, तो solve कर लेंगे, यहां पर लिखिए, so 25% of total money is equal to Rs. 600, समझ में आ रहा है कि नहीं, 25% means 25 upon 100, of का मतलब multiply, total money को हमने x माना है, is equals to Rs. 600, x की value क्या जाएगी, तो 100 इस साइट जाएगा, 100 इस साइट जाएगा, इधा divide में, इधा multiply में होगा, तो Rs. 600 x 100 divided by 25, 25 बचा 25, 25 फोर्जा, 100 कितना आ गया, Rs. 6 फोर्जा 2400, 2400 रुकीर उसके पास, starting में थे, this is your answer. Now 6th question is, If 60% pupil in a city like cricket, 30% like football and the remaining like other games, then what percent of the pupil like other games? यह पहला question होगा, है, If the total number of pupil is 50 lakh, find the exact number, who like each type of game? ठीकर है, यह second question है, आप question का मतलब समझते है, If 60% pupil in a city like cricket, एक कोई city है, उसमें 60% लोगों को cricket पसंद है, यहां मैं लिख लेती हूँ, cricket जो है, वो 60% लोगों को पसंद है, 30% like football, football जो है, वो 30% लोगों को पसंद है, and the remaining like other games, और जो बच्चे हुए लोग हैं, उनको other games पसंद है, तो other games, इसका percentage हमें नहीं पता है, तो इसका percentage हम निकाल लेंगे, इतने percent लोगों को other games पसंद है, आगे देखिए, then what percent of the people like other games, तो कितने percent लोगों को other games पसंद है, यह जो इसका answer आएगा, यही पहला question है, यही पहला question है, अभी हम लोग निकाल लेंगे, फिर कह रहा है, if the total number of people is 50 lakh, उस city में total number of people है 50 lakh, लिख लेजे, total number of people is equals to 50 lakh, find the exact number who like this type of game, तो आपको बताना है, exact number of people means, कितने कितने लोगों को कौन कौन सा game पसंद है, यह आप लोगों को बताना है, तो चलिए solve करते हैं, सबसे पहले percentage में दिया था, cricket 60% लोगों को पसंद है, football 30% लोगों को पसंद है, तो बताएए कि other games जो है, other games जो है, remaining लोगों को पसंद है, कौन से? remaining, यहाँ मैं लिख देती हूँ remaining, remaining लोगों को पसंद है, और वो remaining कितने लोग हैं, कितने percent लोग हैं, यह हम लोगों को निकालना है, तो देखिए, total होता है 100%, total होता है 100%, 100 में से अगर मैं 60- कर दूँ और 30- तो मुझे remaining लोग पता चल जाएंगे कि नहीं, हाँ पता चल जाएंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि other games को कितने लोग like कर रहे हैं, कैसे निकालूंगी, 100% में से 60% minus करूंगी और 30% minus करूंगी कितना जाएगा 60, 30, 90, 100 में से 90 minus कर दो 10% यह ही आपका answer है, पहले question का कि जो other games है, उसको 10% लोग like कर रहे हैं, तो आप लिखेंगे, 10% of people like other games, यह पहले part का answer होगे, आप second part, total number of people 50 lakh हैं, तो आपको आप बताना है कि exact number of people कि कौन कौन game like कर रहे हैं, तो चलिए, cricket का सबसे पहले निकालते हैं, cricket को कितने people like कर रहे हैं, तो 60%, किसका 60%? total का 60%, 60% of total people, चलिए, निकाल लेते हैं, 60% of total people, total people कितने हैं, 50 lakh, एक लेक में कितने 0, 50, यहां पर लिख दीजिए, यह हो गया 50 lakh, तो आप क्या 60% of 50 lakh नहीं, निकाल लोगे, 60 by 100, और का मतलब multiply, 50 lakh, 2 0 से 2 0, cancel out, multiply करा दीजिए, 6 5s are 30, और कितने 0, 1, 2, 3, 4, 5, means 30 lakh, तो 30 lakh लोगों को cricket पसंद है, नाउ, यह तो cricket हो गया, दूसरा है, फुटबॉल कितने लोगों को पसंद है, यह भी निकाल लेजिए, तो फुटबॉल 30% of total people, तो 30% of total people कितने है, उस city में, 50 lakh, solve कर यह, यह हो जाएगा, 30 by 100 into 50 lakh, 2 0 से 2 0, cancel out, 3 5s are 15, और कितने 0, 1, 2, 3, 4, 5, is equal to 15 lakh, 15 lakh लोगों को फुटबॉल पसंद है, अब other games कितने लोगों को पसंद है, यह भी निकाल लेते हैं, other games, people who like other games, is equals to 10%, हम लोगों निकालाने 10%, so 10% of total pupil, total pupil कितने है, 50 lakh, यह हो जाएगा, 10 upon 100 into 50 lakh, 2 0 से 2 0 cancel out, कितना आया, 15 जा, 5, and कितने 0, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, is equals to 5 lakh, ठीक है, तो मैंने exact number of, exact number में निकाल लिया, कि कितने कितने लोगों को, कौन कौन सा game पसंद है, तो cricket पसंद है, 30 lakh लोगों को, football पसंद है, 15 lakh लोगों को, और other games पसंद है, 5 lakh लोगों को, this is your answer, I hope friends, आपको एक लास अच्छी लगी होगी, मिलती हूँ अपनी next वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye and take care.